क्लास टेंथ और ट्वेल्थ 25 दिनों में 90 परसेंट कैसे लाएँ, किस प्रकार पढ़ाई करें, क्या ट्रिक लगाएँ कि 25 दिनों में आपका 90 परसेंट क्रॉस कर जाए। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले यूपी बोर्ड एग्जाम जो 2023 में देंगे। तो मैं बता देता हूँ, पहला जो तरीका है मेरा वो क्लास टेंथ वालों के लिए है, जिसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना सब्जेक्ट लिखना है कि अपने पास कौन-कौन सा सब्जेक्ट है। ये लिखने के बाद आपको क्लास ट्वेल्थ वालों को भी यही करना है, आपको लिखना है कि हमारे पास कौन-कौन सा सब्जेक्ट है। क्लास टेंथ वालों के पास English, art, science, SST, math, Hindi आदि, और क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए हिंदी, इंग्लिश, मैथ या बायोलॉजी के हैं या केमिस्ट्री या फिजिक्स के हैं आप। तो सबसे पहले आपको अपना सब्जेक्ट लिख लेना है कि हमारे पास कौन-कौन सा सब्जेक्ट है। इसको लिखने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपना सिलेबस सभी विषय का लिख लेना है, ठीक है। हर विषय में कितने चैप्टर हैं आपको पता लगाना है कि हमारी इंग्लिश में कितना चैप्टर है, आर्ट में तो पेपर भी होता है, इसका चैप्टर भी होता है कहीं कहीं, साइंस में कितना चैप्टर है, एसएसटी में कितना चैप्टर, मैथ में कितना चैप्टर, हिंदी में कितना चैप्टर। ऐसे ही क्लास ट्वेल्थ वाले अपना चैप्टर पता लगाएँ कि हमारे में कितना कौन से सब्जेक्ट में चैप्टर है। इसके बाद आपको पता लगाना है कितने मार्क का कौन सा चैप्टर आता है, यानी कि कौन सा चैप्टर। मान लीजिए आपका हिंदी का फर्स्ट चैप्टर है वासुदेव शरण अग्रवाल, तो आपको पता होना चाहिए इससे कितने नंबर का हमारा पेपर बनेगा। फिजिक्स का आपका है आवेश, विद्युत आवेश, आपको पता होना चाहिए कि हमारा इससे कितने नंबर का क्वेश्चन बनेगा। तो सबसे पहले आपको ये पता लगाना है, जो कि आपके सिलेबस में दे दिया जाता है कि ये चैप्टर से इतने नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद जो चैप्टर अधिक नंबर का है उससे पहले करें, क्योंकि अब समय 25 दिन ही रह गए हैं आज से। तो आपको क्या करना है, जो चैप्टर अधिक नंबर यानी कि जो ज़्यादा नंबर का है उसको पहले करना है। उस चैप्टर के सभी इम्पोर्टेंट टॉपिक, मान लीजिए आपने केमिस्ट्री में पहला चैप्टर ठोस अवस्था किया, ठीक है, वो सबसे अधिक इम्पोर्टेंट है, तो उसमें से आपको पहले क्या देखना है, उसके सभी इम्पोर्टेंट टॉपिक की ठोस अवस्था क्या है, क्रिस्टलीय ठोस क्या है, अक्रिस्टलीय ठोस क्या है, उसके बारे में, ठीक है, पता लगाया। फिर उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जिनको रिपीटेड क्वेश्चन बोलते हैं, जो हर साल परीक्षा में आते हैं, एक अनसॉल्व भी ले लीजिए जिसमें आप पुराने पेपर को देख लीजिए, ठीक है, और टॉपिक भी पढ़ें, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी पूरी प्लानिंग के साथ सब्जेक्ट जोन सा आपका कमज़ोर है, मान लीजिए आपका मैथ फिजिक्स कमज़ोर है तो इस पर ज़्यादा समय लगाएँ, ठीक है। अगर आप दिन में 12 घंटा पढ़ते हैं तो इस पर 8 घंटा दीजिए, ठीक है। बाकी 4 घंटा आपको हिंदी, एसएसटी, इंग्लिश जो आपका सब्जेक्ट है उस पर देना है, जो कमज़ोर है उस पर ज़्यादा समय देना है। फिर आपको क्या करना है, अपना सेट गोल कर लेना है डेली का, ठीक है। डेली गोल सेट करना है कि मैं इतना इतने दिन में पढ़ सकता हूँ, एक चैप्टर एक दिन में भी ख़त्म कर सकता हूँ, दो दिन में भी ख़त्म कर सकता हूँ। बेस्ट टाइम टेबल, ऐसा टाइम टेबल आपको बनाना है जो आप रोज़ फॉलो कर सकें, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप एक टाइम टेबल को बना लिए, उसमें आपने 18 घंटे का पढ़ाई का टाइम टेबल बनाया और आप उसमें 8 ही घंटे पढ़ाई कर पाए, तो आपको बिल्कुल ऐसा टाइम टेबल नहीं बनाना है जिसमें आप कम पढ़ाई कर पाएँ। ऐसा टाइम टेबल बनाएँ जो रोज़ फॉलो हो सके, ठीक है। उसके बाद आपको मैं बताता हूँ फिर आपको क्या करना है। सभी चैप्टर हैं, जैसे ठोस अवस्था ले लिया था मैंने, उसके सभी फॉर्मूले, यानी मैथ में आपको देखते हैं कि पहला चैप्टर आपको पता होगा कि कौन सा है, ठीक है, आपको पता है, जैसे तो पता है तो आपको उसके सभी फॉर्मूले लिख लेने हैं। 10 से 15 रुपए की एक कॉपी ले लीजिए जिसमें आपको सभी फॉर्मूले लिख लेने हैं और याद करना चालू कर देना है, क्योंकि फॉर्मूले ही सवाल सॉल्व करते हैं हमारा। सिर्फ एनसीईआरटी के ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करें। दोस्तों अब समय नहीं रहा है, अब एनसीईआरटी के ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करें, ठीक है, अधिक टाइम वेस्ट ना करें। पी वाई क्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन सॉल्व करें। अपना अनसॉल्व आप 2018 से लेके 2022 तक का सभी अनसॉल्व लगा डालिए, क्योंकि अनसॉल्व से आपके रिपीटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं। आप जब अनसॉल्व लगाएंगे तो आपका पेपर यानी 40 नंबर का तो बन ही जाएगा, ठीक है। साथ में रिवीजन भी करते रहें, जितना आपने आज पढ़ा है तो आज रात को ही रिवीजन करके सोना है, ठीक है। अब कोचिंग और स्कूल बंद कर देना है, क्योंकि अब समय नहीं रहा है कोचिंग और स्कूल के लिए, क्योंकि समय बहुत कम है। आपको घर पर ही रहकर पढ़ाई करनी पड़ेगी डेली, और डेली का टारगेट सेट करें, प्रैक्टिस भी करते रहें। जैसे मैथ तो प्रैक्टिस के बिना अधूरी रहती है, आपको प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी मैथ में, क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपके अच्छे नंबर भी नहीं आएंगे। चैप्टर के इम्पोर्टेंट टॉपिकों को भी पढ़ लेना है। तो बस यही तरीका था, आपको पढ़ लेना है, कर लेना है, ठीक है, और कोई तरीका नहीं है। आपको इससे करके आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और अगर आपने हिंदी क्लास टेंथ की फुल तैयारी कैसे करें, 100 नंबर का पेपर मैंने बताया है कि 100 नंबर का पूरा क्वेश्चन बताए हैं, कौन सा क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है। अगर वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, आप देख लीजिए जाके। तो इसी के साथ मिलते हैं कल अपने नेक्स्ट लेक्चर में। इसी के साथ धन्यवाद।